सिस्टर रीमा दुख्तरान पौलुस। तमाम मसीही बहन भाइयों को खुदावंद यसू मसीह के ज़िंदा नाम में सलाम कहती हूँ। हमारे लिए आज की इंजील मुक़द्दस मुक़द्दस लूका की इंजील में से। तुम पर अफसोस कि तुम नबियों की कब्रों को बनाते हो और तुम्हारे बाप दादा ने उन्हें कत्ल किया। सचमुच तुम गवाही देते हो और अपने बाप दादा के कामों की ताईद करते हो, क्योंकि उन्होंने तो उन्हें कत्ल किया और तुम कब्रें बनाते हो। इसीलिए खुदा की हिकमत ने कहा कि मैं नबियों और रसूलों को उनके पास भेजूँगा, वो उनमें से बाज़ को कत्ल करेंगे और सताएंगे, ताकि सब नबियों के खून की जो बनाए आलम से बहाया गया इस पुश्त से जवाबदेही की जाए। हाबिल के खून से लेकर उस ज़करिया के खून तक जो कुर्बानगाह और हैकल के दरमियान हलाक हुआ। हाँ, मैं तुमसे कहता हूँ कि इस पुश्त से जवाबदेही की जाएगी। ऐ उलमा शर, तुम पर अफसोस कि तुमने मार्फत की कुंजी छीन ली। तुम आप दाखिल ना हुए और दाखिल होने वालों को भी रोका। और जब वो वहाँ से निकला तो फ़कीह और फरीसी उससे बेतरह चिमटने और दिक करने लगे और उसकी घात में रहे ताकि उसके मुंह की कोई बात पकड़ें। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदा का शुक्र हो।
मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। मैं brother Irfan Christ OP Dominican House of Studies Karachi में इल्म इलाहियात का तालिब इल्म हूँ। मैं दुख्तरान पौलुस की सिस्टर्स का शुक्रगुजार हूँ जो ज़राए अबलाग के ज़रिए खुदा के कलाम को मुश्तहर करने में उम्दा और मिसाली किरदार अदा कर रही हैं। आइए आज की तलावतों पर गौर व खौज़ करते हैं। अजीज़ मोमिनीन, आज की पहली तलावत जो हमने मुक़द्दस पौलुस रसूल के इफिसियों के नाम ख़त में से सुनी है, इसमें मुक़द्दस पौलुस रसूल इफिसियों की कलीसिया से मुखातिब है। मुक़द्दस पौलुस रसूल खुदा की बेशबहा मोहब्बत, बरकात रूहानी और निजात की बात करता है। खुदा अपनी बरकात रूहानी अपने उन लोगों पर निछावर करता है जो मसीह पर ईमान लाते और उसे अपने निजात दहिंदा के तौर पर कबूल करते हैं।
पौलुस रसूल बताते हैं कि कैसे खुदा ने हमें अपनी मोहब्बत से तख्लीक किया और किस तरह वो हमें अपनी बरक़ात अता करता है। खुदा हमारी ज़रूरत की हर चीज़ हमें मुहैया करता है। हम खुदा के प्यारे हैं और खुदा चाहता है कि हम खुलूस दिल से अपने गुनाहों का इकरार करके खुदा से मिलाप कर लें, क्योंकि खुदा गुनाह हमें खुदा से दूर करता और फजल के रास्ते और हयात अब्दी से कोसों दूर ले जाता है। लेकिन हमारा खुदा नहायत मेहरबान, रहीम, तरस खाने वाला और मोहब्बत करने वाला है। जब हम अपने गुनाहों पर नादम होकर खुदा के पास आते और सच्चे दिल के साथ अपने गुनाहों का इकरार करते हैं तो खुदा बाप हमें ज़रूर मुआफ़ करता है। सलीब पर यसु मसीह की मोहब्बत भरी कुर्बानी ये है कि उस कुर्बानी के वसीला से यसु मसीह ने हमारे गुनाहों का बोझ उठाते हुए हमें तबाह होने से बचा लिया है। मसीह खुदावंद ने हमें ये मौका अता किया है कि हम अपनी पुरानी गुनाह आलूद इंसानियत, माजी की बुराइयों और हुक्म इलाही की नाफरमानी को दूर फेंकते हुए पूरे दिलो जान से अपने गुनाहों पर पशेमान हों और इनसे तौबा करें, क्योंकि खुदा ने अपनी सखावत से हमें अपनी मोहब्बत और रहम अता किया है, ताकि हम गुनाहों को तर्क करते हुए अपनी ज़िंदगी को तब्दील करें और खुदा की कुर्बत हासिल करें। आज की इंजील मुक़द्दस गुज़श्ता इंजील मुक़द्दस से पेवस्ता है, जिसमें यीशु फरीसियों के बद अमाल पर अफसोस का इजहार करता है, क्योंकि फरीसी खुदा की हुक्म अदूली करते और अपने अतवार से ज़िंदगी बसर करते थे। इसलिए आज की इंजील में यसु मसीह हमें बावर करवाता है कि खुदा के कलाम पर चलने का यह दुरुस्त रास्ता नहीं है जो फरीसियों ने अपनाया है। हमें फरीसियों की मानंद नहीं बल्कि सच्चे ईमानदार मसीही बनना है। फरीसी खुदा यसु मसीह के कलाम और तालीमात पर ईमान लाने के मुनकर हैं। यसु मसीह मुख्तलिफ मौक़ों पर उन पर अपनी हक़ाइक़ पर मबनी तालीमात और मुकाशफात ज़ाहिर करता रहा है। अंबिया कराम ने भी निजात दहिंदा की इस दुनिया में आमद के बारे में पेशन गोइयाँ की थीं। फरीसी यसु मसीह के तमाम निशानात और करिश्मात के चश्मदीद गवाह थे, लेकिन वो यसु की तालीमात पर ईमान नहीं लाते थे। उनके ऐसे काम ये जाहिर करते हैं कि इंसान के गरूर, ख्वाहिशात और तकब्बुर की रगबत किस कदर ताकतवर हो सकती है।
अगर हम इन चीज़ों को अपने ऊपर गालिब आने की इजाज़त देते हैं, जिस तरह फरीसियों, बहुत सी उलमा शरा और बुजुर्गों की ज़िंदगियों पर इन बुराइयों का असर था, तो इसी तरह ये बुराइयां हमारी ज़िंदगियों को भी बर्बाद कर देती हैं। ऐसे दुनियावी सोचो ख्याल, ताकत और असर रसूख ने जिस पर फरीसी फ़ख्र महसूस करते थे, उन्हें खुदा से दूर कर दिया और इसी वजह से वो खुदा के इलाही मुकाशफात को कबूल करने से इनकार करते थे। वो अपनी दुनियावी ख्वाहिशात, खौफ व हरास और दूसरों से हसद की वजह से अंधे हो चुके थे। उन्हें अपनी तमाम अच्छी चीज़ें, इज्जत व शोहरत और ताकत खो देने का डर था, जिससे वो महजूस होते थे। वो खुदा पर अपनी तवज्जो मरकूज करने और उसी पर इन्हसार करने की बजाय अपनी ताकत, हिकमत और दानिश पर इन्हसार करते थे। जब खुदा यीशु मसीह अपनी सच्चाइयां उनकी आंखों के सामने जाहिर करते थे, तो वो अपनी गलतियों और खताओं को तस्लीम करने की बजाय अपने दिलों को सख्त कर लेते थे। यीशु मसीह की तरफ से आज हमारे लिए भी ये याद दहानी है कि हम भी दुनियावी ख्वाहिशात और लालच से आजमाए जा सकते हैं। शैतान हमें लगातार दुनियावी शान शौकत और चीज़ों का लालच देकर खुदा के रास्ते और फजल से दूर करने की कोशिश करता रहता है। तमाम दुनियावी ख्वाहिशात की वजह से हम भी इस दुनिया की रंगीनियों में डूबे हुए हैं। जब तक हम भी इन दुनियावी ख्वाहिशात, बदी और बुराई वाले कामों पर गलबा नहीं पाएंगे, तो हम भी खुदा से दूर होते जाएंगे। अजीज मोमिनीन, आज हम यीशु की मुकद्दसा टेरेसा, जिसे अवेला की मुकद्दसा टेरेसा के नाम से भी याद किया जाता है, ईद मनाते हैं। मुकद्दसा टेरेसा मारूफ मुकद्दसा, मुअल्लिमा कलीसिया और नायाब लिखारी थीं। कलीसिया के लिए बेलौस खिदमात और आला दर्जा की तहरीरों की वजह से उन्हें पाक माँ कैथोलिक कलीसिया ने मुअल्लिमा कलीसिया के खिताब से नवाजा। मुकद्दस जॉन ऑफ the cross के साथ मिलकर इन्होंने कार्मेलाइट ऑर्डर का संग बुनियाद रखा और इसी जमात की आप दोनों अजीम और बहुत ख़ास शख्सियात हैं। यीशु की मुकद्दसा टेरेसा और इसके साथियों ने बहुत मेहनत की और बहुत से चैलेंजेस के बावजूद खुदा यीशु मसीह की खिदमत के लिए अपने आप को वक्फ किया। अजीज मोमिनीन, हम भी यीशु की मुकद्दसा टेरेसा और दूसरे मुकद्दसीन की तरह खुदा यीशु मसीह की पैरवी करने के लिए बुलाए गए हैं। आए हम सब भी पूरे दिलो जान के साथ खुदा यीशु मसीह की तरफ वापस लौटें और अपने आप से वादा करें कि हम अपनी जिंदगी के तमाम लम्हात में खुदा के वफादार रहेंगे।
खुदा के नूर, उम्मीद और मोहब्बत का रोशन मीनार बनेंगे कि खुदा हम सबको हमेशा अपनी बरक़ात से नवाजे। यसू की मुक़द्दसा टेरेसा, सलाहकार और खुदा की वफादार खादमा हमारे वास्ते दुआ कर। आमीन।